Welcome back friends, आप windows 11 यूज़ कर रहे हैं बट आपकी सिस्टम बहुत ही स्लो चल रही है। तो चलिए मैं आज आप लोग के लिए दिखाऊंगी कैसे windows 11 को फास्ट करेंगे। तो मैं ए टू जेड में शेयर करूंगी, सो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखिए यहाँ पर मैं एक दो मेथड नहीं बहुत सारा मेथड दिखाऊंगी। अगर आप सेम टू सेम मेथड को अप्लाई करेंगे तो तभी आप देखेंगे आपके सिस्टम भी बहुत ही फास्ट हो चुका है। तो चलिए देखते हैं step by step. इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview and question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक एंड शेयर कुछ नहीं करते हैं तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए एंड दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। एंड इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे windows 11 सिस्टम को फास्ट करेंगे step by step. तो देखिए फर्स्ट जो मेथड यहाँ पर मैं आप लोग के लिए शेयर करूंगी, तो इसके लिए यहाँ पर आपको कीबोर्ड से windows एंड आर बटन को यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए रन ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा percent T E M P, then उसके बाद परसेंट, देन उसके बाद यहाँ पर जस्ट फॉर आप ओके बटन में प्रेस कर दीजिए। ओके बटन में प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए यहाँ पर बहुत सारा temp file and others file भी यहाँ पर शो करिए। जो देखिए यहाँ पर आप इसको डिलीट करना पड़ेगा। डिलीट कैसे करेंगे, इसके लिए यहाँ पर कंट्रोल ए बटन को कीबोर्ड से प्रेस करिए। जो देखिए यहाँ पर टोटली सिलेक्ट हो चुका है। देन उसके बाद shift and delete and enter button को एक साथ प्रेस करिए। जो देखिए यहाँ पर सब कुछ डिलीट हो जाएगा। जो देखिए जो फाइल डिलीट नहीं होती है उसको आप रहने दीजिए, यहाँ पर आप उसको छोड़ दीजिए। देन उसके बाद फाइनली इसको क्लोज कर दीजिए। तो देखिए ये फर्स्ट स्टेप हम लोग का टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद सेकंड स्टेप क्या है, तो चलिए मैं आप लोग के लिए शेयर कर देता हूँ। इसके लिए यहाँ पर आपको फिर से windows एंड आर कीबोर्ड से टाइप करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर रन ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा जो देखिए टी ई एम पी, जो देखिए temp T E M P. Then उसके बाद आप ओके बटन में प्रेस करिए। ओके बटन में प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। जो देखिए यहाँ पर कंटिन्यू एंड कैंसिल का ऑप्शन यहाँ पर है। जो देखिए यहाँ पर आपको कंटिन्यू बटन में प्रेस करना पड़ेगा। कंटिन्यू बटन में प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए यहाँ पर भी बहुत सारा temp file and event log भी यहाँ पर शो करी है। तो चलिए इसको भी आप कैसे डिलीट करेंगे, इसके लिए यहाँ पर आपको कीबोर्ड से कंट्रोल ए बटन को प्रेस करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर shift delete and enter button को एक साथ प्रेस करिए। तो देखिए यहाँ पर आपको पास यहाँ पर फोल्डर एक्सेस डिनाई का एक ऑप्शन आ चुका है। जस्ट यहाँ पर आप इसको स्किप बटन में प्रेस करिए, जो देखिए यहाँ पर सब कुछ डिलीट हो जाएगा। जो भी फाइल डिलीट नहीं होती है उसको आप टोटली कैंसिल कर दीजिए। तो देखिए ये भी प्रोसेस टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करते हैं, तो इसके लिए यहाँ पर आपको फिर से windows एंड आर बटन को प्रेस करना पड़ेगा, जो देखिए यहाँ पर रन ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा, जो देखिए recent R E C E N T. Then उसके बाद जस्ट फॉर ओके बटन में आप प्रेस कर दीजिए। ओके बटन में प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए कुछ शॉर्टकट दिखाई दे रही है। तो देखिए इसको आप कैसे डिलीट करेंगे, इसके लिए भी सेम टू सेम मेथड है। जो देखिए कंट्रोल ए बटन पर सिलेक्ट हो चुका है। देन उसके बाद आप शिफ्ट एंड डिलीट बटन को प्रेस करिए, जो देखिए यहाँ से डिलीट हो चुका है। देन उसके बाद फाइनली इसको भी टोटली क्लोज कर दीजिए। देन उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, तो चलिए मैं आप लोग के लिए शेयर कर देता हूँ। इसके लिए यहाँ पर आपको फिर से रन ओपन करना पड़ेगा, जो देखिए फाइनली रन ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा, जो देखिए टी आर ई डबल ई, जो देखिए T R E double E. Then उसके बाद जस्ट फॉर ओके बटन में प्रेस कर दीजिए। ओके बटन में प्रेस करने के बाद ये जो प्रोसेस है बहुत ही फास्ट हो जा रही है, तो इसके लिए आपको दिखाई नहीं दे रही है। अगर आपके सिस्टम में बहुत सारा डेटा एंड सॉफ्टवेयर यहाँ पर इंस्टॉलेशन है तो यहाँ पर आपको एक सी एम डी ओपन होगा। देन सी एम डी ओपन होने के बाद यहाँ पर आप डिटेल्स में देख पाएंगे, जो देखें आपके सॉफ्टवेयर क्या है, डेटा क्या है, डॉक्यूमेंट्स क्या है, यहाँ पर डिटेल्स में step by step दिखाई देगा। जो देखिए मैं आप लोग के लिए एक बार फिर से दिखाई देता हूँ। इसके लिए यहाँ पर रन ओपन करिए। रन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा, जो देखिए T R E double E. Then उसके बाद जस्ट पर आप ओके बटन में प्रेस कर दीजिए। जो देखिए यहाँ पर बहुत ही फास्ट एक सी एम डी ओपन होके क्लोज हो जा रही है। देन उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, तो चलिए मैं आप लोग के लिए शेयर कर देता हूँ। इसके लिए यहाँ पर आपको फिर से रन ओपन करना पड़ेगा। रन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा, जो देखिए P R E A P T C H, जो देखिए। देन उसके बाद आप ओके बटन में प्रेस करिए। ओके बटन में प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए कंटिन्यू एंड कैंसिल का ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर आपको कंटिन्यू बटन में क्लिक करना पड़ेगा। कंटिन्यू बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे, जो देखिए बहुत सारे यहाँ पर और फोल्डर्स एंड डेटा एंड यहाँ पर अदर्स इंफॉर्मेशन भी यहाँ पर अवेलेबल है। इसको आप कैसे डिलीट करेंगे, इसके लिए आपको कंट्रोल ए बटन को आप कीबोर्ड से प्रेस करिए, जो देखिए यहाँ पर ऑल सिलेक्ट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको shift delete and enter button को प्रेस करिए एक साथ, जो देखिए सब कुछ यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। जो देखिए यहाँ पर कोई भी आइटम्स नहीं है। जो देखिए फाइनली ये स्टेप टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद फाइनली इसको मैं क्लोज कर लेता हूँ। जो देखिए ये फर्स्ट स्टेप हम लोग का टोटली कंप्लीट हो जाएगा। जो देखिए अगर आप इस मेथड का अप्लाई करेंगे तो देखिए आपके सिस्टम में जो भी टेम्पोररी फाइल है ये सब कुछ डिलीट हो जाएगा step by step, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। इससे बहुत ही फास्ट हो जाती है सिस्टम। जो देखिए फर्स्ट स्टेप क्लियर हो चुका है। देन उसके बाद सेकंड स्टेप क्या है, तो चलिए मैं आप लोग के लिए शेयर कर देता हूँ। सेकंड स्टेप है यहाँ पर हम लोग कस्टमाइजेशन करेंगे power option में। तो चलिए power option के लिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है सर्च का आइकन, जस्ट यहाँ पर आप सर्च करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा, जो देखिए कंट्रोल पैनल, जो देखिए कंट्रोल पैनल ये है, जस्ट फॉर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर फाइनली कंट्रोल पैनल ओपन हो चुका है। देन उसके बाद कैटेगरी में जाता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर लार्ज आइकन में क्लिक करता हूँ। लार्ज आइकन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखे एक पावर का ऑप्शन दिखाई दे रही है। जो देखिए ये है पावर का ऑप्शन, जस्ट इसको आप क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बैलेंस एंड पावर सेविंग्स का ऑप्शन है। और भी एक ऑप्शन रहती है जो देखिए शो एडिशनल प्लान, तो जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करिए। जो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए हाई परफॉर्मेंस का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको हाई परफॉर्मेंस को सिलेक्ट करना पड़ेगा। जो देखिए बाय डिफॉल्ट जो बैलेंस यहाँ पर रिकमेंडेड ये सिलेक्टेड था, तो यहाँ पर हम लोग ने चेंज कर लिया है सेटिंग्स को। यहाँ पर हम लोग ने किया है हाई परफॉर्मेंस। जो देखिए ये भी टोटली कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए मैं इसको टोटली क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद हम लोग नेक्स्ट जो process क्या है इस बार हम लोग देखते हैं। इसके बाद हम लोग मूव करते हैं जो देखिए disable background apps. तो चलिए disable बैकग्राउंड जो ऐप्स होती है उसको कैसे डिसेबल करते हैं, इसके लिए यहाँ पर आपको फिर से सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ से मैं सर्च करता हूँ। सर्च करने के बाद यहाँ पर मैं सेटिंग्स टाइप करता हूँ। जो देखिए यह है टोटली सेटिंग्स। देन उसके बाद ओपन कर लेता हूँ सेटिंग्स को। जो देखिए फाइनली सेटिंग्स ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको ऐप्स में जाना पड़ेगा। ऐप्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा ऐप्स एंड फीचर्स। जो देखिए यहाँ पर ऐप्स एंड फीचर्स जो फर्स्ट ऑप्शन शो करिए, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए ऐप्स एंड फीचर्स का ऑल ऑप्शन आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना पड़ेगा जो देखिए फीडबैक। जो देखिए फीडबैक कहाँ पर है, जो देखिए यहाँ पर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करिए, जो देखिए फीडबैक हब जो देखिए यहाँ पर आप दिखाई दे रही है। जस्ट यहाँ पर जो देखिए ये यहाँ पर एक तीनों डॉट है, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए तीनों ऑप्शन शो करिएगा, जो देखिए advance option, more and uninstall. तो देखिए यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा एडवांस ऑप्शन में। एडवांस ऑप्शन में अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने और भी एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। जो देखिए अगर आप ऐप परमिशन यूज़ करते हैं तो आप इसको एनेबल रखिए, अगर आप यूज़ नहीं करते हैं तो इसको आप डिसेबल कर दीजिए। तो फिलहाल मैं यहाँ पर इस ऑप्शन को एनेबल रखता हूँ, मैं इसको यूज़ करता हूँ। अगर आप यूज़ नहीं करते हैं तो डिसेबल कर दीजिए, तो बेस्ट ऑप्शन होगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे जो देखिए यहाँ पर बैकग्राउंड ऐप परमिशन, तो देखिए यहाँ पर बैकग्राउंड ऐप परमिशन के लिए जो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है जो देखिए बैकग्राउंड ऐप परमिशन। देन उसके बाद यहाँ पर let this app run in background, जो देखिए यहाँ पर ड्रॉप डाउन ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करिए। ड्रॉप डाउन ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर आप नेवर कर दीजिए। नेवर करने के बाद यहाँ पर जो बैकग्राउंड जो सिस्टम स्टार्ट होने के बाद जो पीछे में जो बैकग्राउंड हो रही है वो नहीं होगा, जो यहाँ से हम लोग ने नेवर कर दिया है। तो देखिए ये process टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद हम लोग फिर से जाते हैं सिस्टम में। जो देखिए ये है हम लोग का सेटिंग्स। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं जो देखिए पर्सनलाइजेशन। पर्सनलाइजेशन आपको कहाँ पर मिलेगा, तो चलिए ये है पर्सनलाइजेशन। तो देखिए पर्सनलाइजेशन के अंदर हम लोग आ चुके हैं। देन उसके बाद हम लोग जाते हैं जो देखिए कलर्स में। कलर्स में जाने के बाद यहाँ पर जो देखिए ट्रांसपेरेंट इफेक्ट, जो देखिए ट्रांसपेरेंट इफेक्ट ये है, जो देखिए इसको आप डिसेबल कर दीजिए। जो देखिए ऑन था इसको हम लोग ने ऑफ कर दिया है। जो देखिए ये भी टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, जो देखिए animation एंड visual effect. तो चलिए animation एंड visual effect को कैसे डिसेबल करते हैं, तो इसके लिए हम लोग देखते हैं step by step. इसके लिए यहाँ पर आपको फर्स्ट सिस्टम में आना पड़ेगा। सिस्टम में आने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा लास्ट में आ जाइए। लास्ट में आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे जो देखें अबाउट का सेक्शन, जस्ट यहाँ पर आप अबाउट सेक्शन में आप क्लिक करिए। अबाउट सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखें एडवांस एंड सिस्टम सेटिंग्स का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो देखें एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर परफॉर्मेंस जो देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन शो करिए, जस्ट यहाँ पर आप सेटिंग्स में आप क्लिक करिए। सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए परफॉर्मेंस ऑप्शन, जो देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट स्टेप दिखाई दे रही है जो देखिए visual effect. तो देखिए visual effect में यहाँ पर टोटल फोर ऑप्शन है। तो देखिए अगर आप मैनुअली यहाँ पर step by step इसको चेक करना चाहते हैं, नहीं तो अनचेक करना चाहते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। अगर आप नहीं जानते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं, जो देखिए यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस, आप इसको सिलेक्ट कर दीजिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने के बाद जस्ट फॉर यहाँ पर ओके कर दीजिए एंड इसको भी आप ओके कर दीजिए। जो देखिए ये process टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद हम लोग फिर से सेटिंग्स में आते हैं। सेटिंग्स में आने के बाद ही इस बार हम लोग जाएंगे सिस्टम में। जो देखिए सिस्टम में जाने के बाद यहाँ पर हम लोग जाएंगे नोटिफिकेशन। जो देखिए ये है नोटिफिकेशन। तो चलिए नोटिफिकेशन के अंदर हम लोग जाते हैं। नोटिफिकेशन के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आप पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए get tips and suggestion when I use Windows, जो देखिए इस ऑप्शन को आप यहाँ पर इसको अनचेक कर दीजिए। जो जस्ट ये ऑप्शन था इसको ही आप करना पड़ेगा। जो देखिए ये मेथड क्या है, turn off Windows tips and tricks. जो देखिए इस ऑप्शन को एनेबल करते यहाँ पर डिसेबल हम लोग ने कर लिया है। एंड बाकी सारा जो भी है अगर आप इसको भी डिसेबल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। जो भी मेथड यहाँ पर मैं शेयर करूँगी सेम टू सेम मेथड का अगर आप अप्लाई करेंगे तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो देखिए इससे बहुत ही फास्ट हो जाएगा सिस्टम। तो देखिए यहाँ पर और भी सारा मेथड है, आप थोड़ा सा एंड तक देखें इस ट्यूटोरियल को। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकते हैं, मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ।
देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं सेकेंड process क्या है, जो देखिए क्लीन अप योर सिस्टम। जो देखिए क्लीन कैसे करेंगे सिस्टम को, तो देखिए इसके लिए यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। देन उसके बाद सेटिंग्स फाइनली ओपन है। देन उसके बाद सिस्टम में जाना पड़ेगा, जो देखिए ये है सिस्टम। देन उसके बाद आपको जाना पड़ेगा स्टोरेज में। यहाँ पर हम लोग स्टोरेज में क्लिक करते हैं। स्टोरेज में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए ये है लोकल सी ड्राइव। एंड उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए टेम्पोररी फाइल्स। जो देखिए यहाँ पर टेम्पोररी फाइल्स यहाँ पर लोडिंग हो रही है, फाइनली लोडिंग हो चुका है। जो देखिए यहाँ पर टेम्पोररी फाइल्स के ऊपर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे, जो देखिए यहाँ पर स्कैनिंग हो रही है। जो देखिए यहाँ पर आप देख पाएंगे, जो देखिए बहुत सारा यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है। जो देखिए Windows update, delivery optimization files, thumbnails and temporary files, Microsoft Defender antivirus, DirectX and Windows error updates का भी यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है। जो देखिए इस ऑप्शन को आप टोटली डिलीट करना पड़ेगा। डिलीट कैसे करेंगे? डिलीट करने के लिए यहाँ पर रिमूव का ऑप्शन अवेलेबल है। जस्ट यहाँ पर रिमूव फाइल में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने दोनों ऑप्शन दिखाई देगा, जो देखिए कैंसिल एंड कंटिन्यू। तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू बटन में क्लिक करना पड़ेगा। कंटिन्यू बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, डिपेंडिंग करती है आपके सिस्टम के ऊपर। अगर आपके सिस्टम का परफॉर्मेंस बहुत ही फास्ट है तो ज़्यादा टाइमिंग नहीं लेगा। अगर आपके सिस्टम का परफॉर्मेंस थोड़ा सा स्लो है तो टाइमिंग लग सकती है इसको टोटल कंप्लीट होने में। तब तक आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। एंड इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिए। तब तक मैं काम करता हूँ, इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ये टोटल कंप्लीट हो जाने के बाद बाकी सारा जो भी process है उस process को हम लोग step by step कंटिन्यू करेंगे। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए टोटली टेम्पोररी फाइल जो भी था यहाँ पर प्रॉपरली डिलीट हो चुका है। देन उसके बाद मैं स्टोरेज में आता हूँ। स्टोरेज में आने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे, जो देखिए और भी एक ऑप्शन है, जो देखिए स्टोरेज मैनेजमेंट। तो देखिए यहाँ पर एक स्टोरेज सेंस का यहाँ पर एक ऑप्शन है, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए automatically free up space, delete temporary file and manage locally available cloud content. तो जस्ट यहाँ पर इसको ऑफ है, इसको ऑन कर दीजिए। तो देखिए इसे ऑन करने के क्या फ़ायदा है, जो भी हम लोग ने अभी manually temporary file and junk file को डिलीट किया है, अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा। यहाँ पर आपको फिर से आके मैनुअली process नहीं करना पड़ेगा। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा। देन उसके बाद हम लोग नेक्स्ट स्टेप क्या है, तो चलिए मैं आप लोग के लिए शेयर कर देता हूँ। यहाँ पर हम लोग जो नेक्स्ट स्टेप जाएंगे वो है disable starup programe. तो चलिए disable starup programe को कैसे यहाँ पर करते हैं, तो इसके लिए यहाँ पर आपको सेटिंग्स को क्लोज करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए स्टार्ट का आइकॉन है, जस्ट इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको टास्क मैनेजर में जाना पड़ेगा। जो देखिए टास्क मैनेजर ओपन हो चुका है। देन उसके बाद मोर डिटेल्स में आइए।
मोर डिटेल्स में आने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए स्टार्टअप का एक टैब दिखाई दे रही है, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सिस्टम में जो भी यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन है यहाँ पर आपको step by step दिखाई देगा। देन जो सॉफ्टवेयर आप यूज़ नहीं करते हैं एंड सिस्टम स्टार्ट होने के बाद ही ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाती है बैकग्राउंड टाइम, तो अगर आप उसको डिसेबल करना चाहते हैं तो कैसे डिसेबल करेंगे? मान के चलिए ये जो कोर्टाना है जो देखिए यहाँ पर डिसेबल है, तो मैं यहाँ पर एनेबल कर देता हूँ। जो देखिए आपके केस में यहाँ पर कोर्टाना एनेबल हो सकती है, तो ये इसको आप कैसे disable करेंगे? तो देखिए इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए, देन उसके बाद disable कर दीजिए। जो देखिए ये स्टेटस में disable हो चुका है। जब ये सिस्टम स्टार्ट होगा देन उसके बाद यहाँ पर जो कोर्टाना है कोर्टाना disable रहेगा। जब खुद से आप मैनुअली कोर्टाना को स्टार्ट करेंगे तो तभी ये स्टार्ट होगा, अदरवाइज ये ऑप्शन disable रहेगा। जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव, जो देखिए ये ऑप्शन एनेबल है। अगर आप इसको disable करना चाहते हैं, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव को यूज़ नहीं करते हैं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करिए, देन उसके बाद disable कर दीजिए। जो भी ऑप्शन आपके लिए काम का नहीं है यहाँ से उसको आप disable कर दीजिए एंड जो भी काम का है वो आप एनेबल रख दीजिए, तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। जो देखिए ये है disable starup programe. देन उसके बाद फाइनली मैं इसको क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं। तो चलिए इसके लिए यहाँ पर आपको सर्च बटन में जाना पड़ेगा। सर्च बटन में जाने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा जो देखिए D E defragment and optimization drive. तो जस्ट यहाँ पर आप ओपन बटन में क्लिक कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए ऑप्टिमाइजेशन ड्राइव ओपन हो चुका है। जो देखिए मैं आप लोग के लिए एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, नहीं तो बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है। अगर आपके सिस्टम में हार्ड डिस्क इंस्टॉलेशन है तो तभी आप इस ऑप्शन को अप्लाई करिए। अगर आपके सिस्टम में एसएसडी इंस्टॉलेशन है तो आप गलती से भी इस ऑप्शन को यूज़ मत करिए, आप इस ऑप्शन को टोटली स्किप कर दीजिए, तो आपके लिए और भी बेनिफिट हो सकती है। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए अगर आपके सिस्टम में हार्ड डिस्क इंस्टॉलेशन है तो तभी आप इस ऑप्शन को अप्लाई करिए। अगर आपके सिस्टम में एसएसडी इंस्टॉलेशन है तो आप इसको अप्लाई मत करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए मेरे केस में यहाँ पर सी टाइप ही यहाँ पर अवेलेबल है। आपके केस में यहाँ पर सी डी ई एफ जो भी टाइप है यहाँ पर शो करेगा। जो देखिए मेरा windows कहाँ पर इंस्टॉलेशन है, जो देखिए सी टाइप में, तो जस्ट यहाँ पर आप सी टाइप को सिलेक्ट करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप ऑप्टिमाइज में क्लिक कर दीजिए। ऑप्टिमाइज में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए यहाँ पर defragment होना स्टार्ट हो चुका है। जो देखिए ये वन से लेके हंड्रेड परसेंट तक टोटली कंप्लीट होगा, तब तक आपकी यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद मैं इसको क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद हम लोग नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, तो चलिए देखते हैं step by step. इसके लिए यहाँ पर हम लोग जाएंगे डिस्क क्लीन अप। जो देखिए डिस्क क्लीन अप ऑप्शन कहाँ पर है, तो चलिए इसके लिए यहाँ पर मैं फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करता हूँ। देन उसके बाद दिस पीसी में जाता हूँ। दिस पीसी में जाने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए सी टाइप है, जस्ट इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर प्रॉपर्टीज में आइए। प्रॉपर्टीज में आने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए डिस्क क्लीन अप का यहाँ पर एक ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करिए।
क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने और भी एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए download program files, temporary internet files, direct X and delivery optimization files, यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन अवेलेबल है। जो देखिए यहाँ पर आप इसको टोटली आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो पहले आप देख लीजिए, देन उसके बाद आप सिलेक्ट करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए इसका जो साइज है seven point seventy three M B, आपके केस में इससे भी ज़्यादा भी हो सकती है। देन उसके बाद फाइनली आप ओके बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर डिलीट फाइल का एक ऑप्शन आएगा, जस्ट यहाँ पर डिलीट फाइल में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए क्लीनिंग होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो देखिए फाइनली टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप फिर से डिस्क क्लीन अप में जाइए। देन उसके बाद यहाँ पर आप और भी एक ऑप्शन दिखाई दे रही है जो देखिए clean up system file, just यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो देखिए फिर से यहाँ पर लोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर भी आपको वेट करना पड़ेगा। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए लोडिंग टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर एंटीवायरस, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद सिलेक्ट, सिलेक्ट जो भी यहाँ पर अनचेक है इसको सब कुछ सिलेक्ट कर लीजिए। तो पहले आप देख लीजिए, देन उसके बाद आप सिलेक्ट करिए। देन उसके बाद यहाँ पर टेम्पोररी फाइल है, इसको भी आप सिलेक्ट कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर जो टोटल साइज है six point forty three M B. Then उसके बाद फाइनली ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद डिलीट फाइल, जो देखिए यहाँ पर डिलीटिंग होना स्टार्ट हो चुका है एंड क्लीनिंग होना भी स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर भी हम लोग थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। फाइनली ये भी प्रोसेस टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद मैं ओके बटन में क्लिक करता हूँ। देन उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस क्या करेंगे, जो देखिए device useges. तो चलिए device useges ऑप्शन कहाँ पर है, इसके लिए यहाँ पर मैं सर्च बटन में जाता हूँ। देन उसके बाद यहाँ से सेटिंग्स को ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा पर्सनलाइजेशन में। पर्सनलाइजेशन में जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा device useges. तो चलिए यहाँ से मैं थोड़ा सा पेज को यहाँ पर थोड़ा सा सर्च कर लीजिए, यहाँ पर आपको दिखाई देगा जो देखिए device useges. जस्ट यहाँ पर आप इसको device useges फाइनली यहाँ पर ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए gaming, family, creativity, school, entertainment and business. अगर आप ये ऑप्शन पहले से ही ऑन है तो इसको टोटली आप ऑफ कर दीजिए। तो देखिए मेरे केस में यहाँ पर टोटली ऑफ है, अगर ऑन है तो आप ऑफ कर दीजिए, तो आपके लिए और भी बेटर परफॉर्मेंस देख पाएंगे। देन उसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर आपको फिर से सेटिंग्स में ओपन करना पड़ेगा। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए ऐप्स में। तो देखिए ये है ऐप्स। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए लास्ट ऑप्शन है स्टार्टअप, जो देखिए apps that start automatically when you sign in. जो देखिए सिस्टम स्टार्ट होने के बाद जो ऐप्स रनिंग हो जाती है उसको आप कैसे डिसेबल करेंगे। तो चलिए इसके लिए यहाँ पर आपको इसको ऑप्शन में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए कोर्टाना टोटली ऑफ है। जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव ये भी ऑफ है। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट टीम्स को यूज़ नहीं करते हैं तो यहाँ से आप इसको ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर अदर्स यहाँ पर सॉफ्टवेयर भी अवेलेबल होगा आपके केस में, अगर आप उस ऑप्शन को भी डिसेबल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होती है। तो देखिए ये है स्टार्टअप का ऑप्शन। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए ऑफलाइन मैप्स। तो जस्ट यहाँ पर आप ऑफलाइन मैप्स में आइए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए मीटर कनेक्शन, जस्ट इसको आप ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर मैप अपडेट ऑप्शन है एक, तो जस्ट इसको आप क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए एक चेक बॉक्स का ऑप्शन है जो देखिए update automatically when plug in and WiFi, just इसको अनचेक कर दीजिए एंड यहाँ पर से चेक नाउ बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में जाना पड़ेगा। चलिए इसके लिए यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रही है, यह है फाइंड माई डिवाइस। जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक मैसेज शो करेगा जो देखिए to make changes sign in with your Microsoft account. तो देखिए अगर आप माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से सिस्टम को लॉगिन करते हैं तो तभी आप ये ऑप्शन को एनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे। जो देखिए मेरे यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से मैंने कनेक्ट नहीं किया है, ये लो, लोकल यूज़र है, तो इसके लिए यहाँ पर जो फाइंड माई डिवाइस का ये ऑप्शन है ये टोटली हाइट है। तो देखिए अगर आप इस ऑप्शन को टोटली ऑफ करना चाहते हैं तो ऑफ भी नहीं होगा, ये ऑप्शन टोटली हाइट है। ये ऑप्शन कब एनेबल होगा, जब आप कोई भी माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट लॉगिन करेंगे तो तभी ये ऑप्शन ऑन हो जाएगा। देन उसके बाद अगर आप इसको एनेबल रखना चाहते हैं तो एनेबल रखिए, नहीं तो डिसेबल करना चाहते हैं तो डिसेबल कर दीजिए। तो देखिए ये ऑप्शन है फाइंड माई डिवाइस का। देन उसके बाद मैं फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए जनरल का ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर आप जनरल में क्लिक करिए। यहाँ पर जो भी ऑप्शन है इसको टोटली आप ऑफ कर दीजिए एक एक करके। यहाँ पर टोटल फोर ऑप्शन है तो टोटल फोर ऑप्शन को क्लोज कर दीजिए। देन उसके बाद फिर से आप प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आइए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए लोकेशन। तो देखिए लोकेशन आपका कहाँ पर है, जो देखिए लोकेशन यहाँ पर है दिखाई दे रही है। जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लोकेशन यहाँ पर ऑन हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर लोकेशन सर्विस को आप यहाँ से टोटली ऑफ कर दीजिए। ऑफ करने के बाद यहाँ पर जो भी ऑप्शन है जो देखिए सब कुछ यहाँ पर क्लोज हो जाएगा ऑटोमेटिकली। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में आना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन ऑप्शन कहाँ पर है, तो देखिए नोटिफिकेशन के लिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे में आना पड़ेगा। जो देखिए ये है नोटिफिकेशन, जस्ट इसको आप इनेबल करिए। देन उसके बाद यहाँ पर let apps access your notification, तो देखिए इस ऑप्शन को आप टोटली ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद आपको जाना पड़ेगा जो देखिए प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में। देन उसके बाद यहाँ पर आपको आना पड़ेगा अकाउंट इन्फो में। तो चलिए अकाउंट इन्फो कहाँ पर है, जो देखिए ये है अकाउंट इन्फो। जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए let apps access your account info, just इसको आप ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में जाना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा फ़ोन कॉल्स। तो देखिए ये है totally phone calls, phone calls को आप टोटली क्लोज कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में जाना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए माइक्रोफोन, जो देखिए अगर आप माइक्रोफोन यूज़ करते हैं तो ओके, नहीं है तो आप इसको टोटली ऑफ कर दीजिए। ऑफ करने के बाद जितना सारा ऑप्शन आएगा सब कुछ यहाँ पर क्लोज हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में आइए। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए वॉइस एक्टिवेशन, अगर आप वॉइस एक्टिवेशन देना नहीं चाहते हैं तो ऑन है तो यहाँ पर आप ऑफ कर दें। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में आना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में आ चुके हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो जस्ट यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट ऑप्शन को टोटली ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में आ जाइए। देन आने के बाद यहाँ पर आप पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर कॉल हिस्ट्री का भी ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर आप इसको ऑफ कर दीजिए। तो देखिए बाकी जितना सारा है ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। देन उसके बाद फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आइए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए ईमेल में। तो देखिए अगर आप ईमेल करते हैं तो ओके, नहीं तो आप इसको टोटली ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में आना पड़ेगा। आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे जो देखिए मैसेजेस, तो देखिए मैसेज यहाँ पर आप इसको ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आइए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए, तो देखिए मैसेज को यहाँ पर हम लोग ने टोटली ऑफ कर दिया है। अगर ऑन है तो इसको ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा आइए प्राइवेसी एंड सेटिंग्स में। देन उसके बाद पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करिए। देन उसके बाद यहाँ पर और भी एक ऑप्शन दिखाई देगा जो देखिए रेडियोस। तो देखिए अगर आप रेडियो सुनते हैं तो ओके, नहीं है तो आप इसको ऑफ कर दीजिए। जो देखिए बाकी जितना सारा था यहाँ पर हम लोग ने टोटली ऑफ कर लिया है। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा जो देखिए आप कौन सा एनेबल रखना चाहते हैं एंड कौन सा डिसेबल रखना चाहते हैं। इसके बाद और भी एक ऑप्शन हम लोग करेंगे। तो देखिए इसके लिए यहाँ पर सेटिंग्स को टोटली क्लोज कर देते हैं। जो देखिए लास्ट जो ऑप्शन है जो देखिए clean boot. Clean boot कैसे करेंगे? clean boot करने के लिए यहाँ पर आपको विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करना पड़ेगा कीबोर्ड से। देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा जो देखिए एम एस कॉन्फिग, जो देखिए M S config, M S C O N F I G. Then उसके बाद ओके बटन में प्रेस करिए। ओके बटन में प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर थर्ड नंबर जो टैब दिखाई दे रही है ये है सर्विसेज। तो जस्ट यहाँ पर सर्विसेज में क्लिक करिए।
सर्विसेज में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जो देखिए हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विसेज, जो देखिए जो भी माइक्रोसॉफ्ट का सर्विस है ये हाइड हो जाएगा। जस्ट यहाँ पर इसको आप एनेबल कर दीजिए। एनेबल करने के बाद यहाँ पर जो देखिए जो भी आपका सॉफ्टवेयर है तो देखिए यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो मेरे केस में यहाँ पर दोनों ही ऑप्शन है, आपके केस में यहाँ पर बहुत सारा हो सकती है। देन उसके बाद यहाँ पर डिसेबल में क्लिक कर दीजिए। डिसेबल में क्लिक करने के बाद यहाँ पर एनेबल में क्लिक करिए। एनेबल में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओके बटन में क्लिक करिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए और भी एक मैसेज ओपन हो जाएगा, जो देखिए सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर रिस्टार्ट देने के लिए बोल दिया आपका। तो देखिए मैं इस सिस्टम को एक बार रिस्टार्ट कर लेता हूँ, देन उसके बाद देखते हैं बाकी जितना सारा process है। तो जस्ट मैं यहाँ पर सिस्टम को रिस्टार्ट कर लेता हूँ, जो देखिए फाइनली रिस्टार्ट होना स्टार्ट हो चुका है। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा जो windows 11 सिस्टम को कैसे फास्ट करते हैं step by step. जो भी प्रोसीड्योर मैंने दिखा है सेम टू सेम प्रोसीड्योर अगर आप फॉलो करेंगे तो आपकी सिस्टम भी बहुत ही फास्ट हो जाएगा। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview and question answer भी मिल जाएगा। आप जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिए एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ना भूलिए। अगर आप सोच रहे होंगे जो windows 11 के ऊपर अगर आप और भी डिटेल्स में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो यह से पहले से ही अवेलेबल है, तो मैं कोशिश करूंगी तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में नहीं तो मैं आई बटन में उसका लिंक देने के लिए। अगर आप लोग का कोई भी सिस्टम रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन है, नहीं तो नेटवर्किंग रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन है तो वो भी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो वो भी मैं आप लोग के लिए हेल्प कर दूंगी। अगर आप windows 11 के ऊपर अगर आप और भी डिटेल्स में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो यहाँ पर मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट किया है, प्लेलिस्ट में जाके भी आप windows 11 का ऑल डिटेल्स देख सकते हैं ए टू जेड।